नमस्कार, NEWZ RADAR में आप सभी का स्वागत है। हिमाचल इस समय आपदा के समय से गुजर रहा है और प्रदेश के मुख्यमंत्री ने इसको राज्य आपदा घोषित कर दिया है और केंद्र से बार-बार मांग कर रहे हैं कि इसको राष्ट्रीय आपदा घोषित कर दिया जाए। लेकिन ऐसे समय में एक समुदाय है जिसके नाम पर खूब राजनीति होती है, खूब मज़े लूटे जाते हैं, प्लम पोस्टिंग्स पे लोग बैठते हैं। हालांकि हमारे sitting MP भी उसी कम्युनिटी से आते हैं, लेकिन उस कम्युनिटी की कोई बात ही नहीं कर रहा है। यह समुदाय है हमारा गद्दी समुदाय, और ये लोग जो हैं वो घुमंतु जो भेड़ पालक हैं हमारे, वो हमेशा जो है वो अपने, अ, भेड़ों के साथ, बकरियों के साथ एक जगह से दूसरी जगह पलायन करते रहते हैं। गर्मियों में ये लोग, अ, प्लेन इलाकों से जो, अ, हाई एल्टीट्यूड के एरियाज़ हैं, माउंटेन्स हैं, वहाँ चले जाते हैं और सर्दियों में बर्फ़बारी के समय वहाँ से उतर के प्लेन इलाकों में आ जाते हैं। बारिश के इस समय में जब जगह-जगह लैंडस्लाइड्स हो रही हैं, ग्लेशियर गिर रहे हैं, फ्लैश फ्लड्स आ रहे हैं, क्लाउड बर्स्ट हो रहा है, ऐसे समय में ये भेड़ पालक कहाँ पे हैं और कहाँ है इनके नेता जो इनके नाम पर राजनीति करते हैं। इसी बारे में बात करने के लिए हमारे साथ हैं, अ, सुरजीत सिंह भरमौरी, जो अभी, अ, मौजूदा डायरेक्टर भी हैं एचआरटीसी के और इस कम्युनिटी को रिप्रेजेंट, अ, करते हैं, गद्दी नेता हैं वो। उनसे हम बात करेंगे कि क्या सरकार ने कोई ऐसी, अ, कोई सर्वे किया, क्या उनके बारे में जानने की कोशिश की, क्या, क्या कोई डाटा इकट्ठा किया कि ये जो भेड़ पालक हैं वो इस समय कहाँ है और उनके जो पशुधन जिसको लेके वो चलते हैं वो इस समय किस हालत में है। जो आपदा का समय है जिसमें लगभग जो है वो 90 के आसपास लोग मर चुके हैं, कई लोग लापता हैं, कई लोगों के मकान जो है उनकी छत, अ, सर से जो उठ चुकी है। ऐसे में जो भेड़ पालक हैं वो कहाँ पर हैं, क्योंकि वो तो ऐसी लोकेशंस पे रहते हैं जहाँ पे मोबाइल फ़ोन भी नहीं होता।
ये जो पहले आपको ब्रीफ करना चाहूँगा, गद्दी हमारा ट्राइब है और गद्दी ट्राइब में स्पेशली जिस चीज़ की आप बात कर रहे हैं, भेड़ पालक की।
जी।
भेड़ पालक और भेड़ पालन हमारे प्रोफेशन, जो भेड़ गद्दी समुदाय का पुश्तैनी जो पेशा रहा है, भेड़ पालन रहा है। और उस भेड़ पालन में अपनी आजीविका कमाने से लेकर के दिन रात अपनी भेड़ बकरियों के साथ हमारे गद्दी कम्युनिटी के जो भेड़ पालक हैं, वो अगर बात करूं, आपने कहा कि वो कहाँ रह रहे हैं आज की डेट में, तो उनके बारे में मैं स्पष्ट तौर पर कहता हूं कि वो जब हमारा गर्मी का टाइम होता है तब वो भरमौर के ऊपरी हिमालयन जो हमारे पहाड़ हैं उसमें उनके चारगाह हैं वहाँ पर, जिनका वन विभाग की तरफ से उनको वहाँ का परमिट तक इशू हुआ है। वो कई पुश्तों से वहाँ पर अपनी भेड़ बकरियों के साथ रहते हैं। जब हिमालयन और टॉप के ऊपर चारगाह है, वहाँ पर बर्फबारी होती है, तब ये धीरे-धीरे जो हमारा प्लेन एरिया है, खासकर कांगड़ा ज़िला का, ऊना जिला का और कांगड़ा का, कांगड़ा के साथ जो पंजाब का टच एरिया है, इवन पंजाब तक जो है ये पलायन करते हैं जो हमारे भेड़ पालक हैं, उनको घुमंतु भेड़ पालक कहते हैं।
कांगड़ा की जो हिमाचल की राजनीति है और कांगड़ा की जो राजनीति है, इसमें भेड़ पालकों का एक अपना स्थान है। हर बार शेफर्ड्स के नाम से कई लोग वोट मांग मांगते हैं। किशन कपूर जी खुद गद्दी कम्युनिटी से और, और कई गद्दी नेता कांग्रेस और बीजेपी में रहते हैं। लेकिन आजकल जो बरसात का मौसम है, इतना नुकसान हुआ है, इसमें क्या है जो नेता गद्दियों के सिर पे राजनीति करते हैं, क्या उनको पता है कि उनके समुदाय के लोग कहाँ पे हैं?
लेकिन आपका ये प्रश्न बिल्कुल वाक बिल्कुल सही है कि जब वोटों का समय है तो लगभग kangra-chamba में एक डोमिनेटिंग फैक्टर गद्दी कम्युनिटी का और ये भेड़ पालक जो है उनका रहता है। और निश्चित तौर पर आ, kangra-chamba पार्लियामेंट पूरे हिंदुस्तान में इकलौता ऐसा पार्लियामेंट है जो ओपन सीट है, उसके बावजूद भी यहाँ पर ट्राइबल ओपन सीट से एक ट्राइबल गद्दी कम्युनिटी का हमारे माननीय सांसद किशन कपूर जी हैं जो जीते हैं। तो निश्चित तौर पर एक आ, मैं जातिवाद नहीं कहूँगा, पर एक भावना है कि हमारी कम्युनिटी को रिप्रेजेंट करने वाला आदमी एक आदमी सांसद बना है। तो निश्चित तौर पर उस स्तर पर क्या प्रयास हुए, उनके स्तर पर क्या हुए प्रयास हुए, मैं उस चीज़ को बहुत जानता नहीं, लेकिन प्रदेश सरकार स्तर पर और जो इस समुदाय से जुड़े हुए सरकार में जो लोग थे, हमने बेखूबी से प्रयास करने की कोशिश की। और आपको ये भी बताना चाहता हूँ कि माननीय मुख्यमंत्री जी ने जो डिजास्टर मैनुअल था उसमें जो अमेंडमेंट की, पहली बार फौरी राहत ना दे करके जो हमारी भेड़ बकरियाँ जो वहाँ पर जिनका नुकसान हुआ था, पर भेड़ बकरी उसका मुआवजा छः हज़ार रुपये देने की घोषणा की और अभी तक वो भेड़ पालकों को मिल भी चुके।
नहीं, तो कोई सर्वे हुआ, कोई आंकड़ा है जो बता कि पता हो सरकार को कि भेड़ पालक कहीं फंसे हैं पहाड़ियों में या नहीं फंसे हैं?
निश्चित तौर पर खासकर जहाँ पर जो लाहौल स्पीति के जो भेड़ पालकों के चारगाहें थे, वहाँ पर जब इस चीज़ का Himachal Pradesh सरकार को जब सूचना मिली और जब पता लगा कि वहाँ पर अलग-अलग चारगाहों में भेड़ पालक वहाँ पर अपनी भेड़ बकरी के साथ है, चाहे वो बारालाचा था, छोटा दर्रा था, बड़ा दर्रा था, सरचू था, या फिर केलोंग के ऊपर वाले पहाड़ जो थे, चंद्रताल से ऊपर वाले पहाड़ थे, वहाँ पर भेड़ पालक जो थे जिनका मोबाइल वगैरह जो मैंने आपको बताया नहीं लग रहा था। तो आपको बताना चाहता हूँ माननीय मुख्यमंत्री के दिशा निर्देश अनुसार वहाँ पर जो फॉरेस्ट एनिमल हस्बेंड्री पुलिस की टीमों का जो गठन किया गया और उन्होंने जब रैकी की तो लगभग तीस से पैंतीस हज़ार के करीब भेड़ बकरियों के साथ लगभग सौ से डेढ़ सौ भेड़ पालक वहाँ पर अपनी भेड़ बकरियों के साथ वहाँ पर रह रहे थे। और आपको बताना चाहता हूँ, लगभग एक हज़ार के आसपास लाहौल स्पीति के जो चारगाह हैं वहीं पर भेड़ बकरियों का, भेड़ पालकों का नुकसान हुआ है। कुछ भेड़ पालक भी वहाँ पर गंभीर रूप से बीमार हो गए थे, उनको सर्दी लगी हुई थी, उनका भी प्रॉपर ट्रीटमेंट हुआ। इस आपदा में
तो ये डाटा सरकार के पास ऑन रिकॉर्ड आ चुका है।
जहाँ तक डाटा आने की बात है तो जो उदयपुर जोत पर और लाहौल स्पीति के जोत पर थे, पूरा कंपाइल्ड डाटा सरकार के पास। और आपको बताना चाहता हूँ, वहाँ पर जो रिलीफ था लोगों को मिल भी चुका है, आधे आधे भेड़ पालक जो उनको मिल भी चुका है। पहली बार ये इतना स्ट्रिक्टली माननीय मुख्यमंत्री जी ने इसके ऊपर एक्शन लिया। उन
ये जो घुमंतु भेड़ पालक है, क्योंकि हमने एज ए पत्रकार हमने भी सुना नहीं कि इतना बड़ा आपदा स्टेट में आई है और भेड़ पालकों के लिए किसने बात की हो या गद्दी ट्राइब के लिए बात की हो, जबकि पॉलिटिक्स तो इस नाम पे होती है, लेकिन उनके बारे में अभी इस रिलीफ के टाइम पे किसने कुछ बोला उनको रिलीफ के लिए, वो हमने सुना नहीं। तो जो लोग अब इससे आ, काम छोड़ भी रहे हैं, घुमंतु भेड़ पालक जो हैं, उनको आप कैसे रख रहे हो? और जो घुमंतु भेड़ पालक हैं वो बरसात के समय में कहाँ पे रहते हैं?
देखिए, बहुत सही आपने प्रश्न पूछा। मैं बड़े स्पष्ट और पूरे मतलब इसको विश्वास के साथ कहता हूँ कि शायद सबसे मेहनतकश और स्ट्रॉन्ग एक जो समुदाय है जो भेड़ पालन का काम करते हैं, चाहे सबसे ज़्यादा गर्मी का समय हो, चाहे भारी बारिश का समय हो, चाहे बर्फ़बारी हो, वो हमेशा बिना छत के अपनी भेड़ बकरियों के साथ पहाड़ों पर रहते हैं। और आज के समय में जो भेड़ पालक हैं, जो खासकर जो जोत पर हैं, अभी बरसात का समय है, अभी जो खासकर उदयपुर साइड जो है, उदयपुर में कुछ सदुआ सुलियाड़ी वाला क्षेत्र है हमारा कांगड़ा का, ये नैनीखड़ साइड में या जितने भी है, अब धीरे धीरे वो शिफ्ट करके अपने भरमौर की तरफ शिफ्ट करने की उसमें धीरे धीरे ऊपर जा रहे हैं। तो ये बड़ा स्पष्ट है कि इनके लिए कोई छत ना कोई ठिकाना होने से ये जितने भी इनके अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी है, बिना छत के गर्मियों में गर्मी और सर्दियों में सर्दी में ये अपने पूरे माल के साथ रहते हैं।
तो अभी आप भी देखते हो कि आप तो इनके नेता हो, इस समुदाय को रिप्रेजेंट करते हो, तो क्या जो यूथ अब आने वाला आगे वाला यूथ है, क्या वो इस व्यवसाय में जा रहा है कि नहीं जा रहा है अब?
तो निश्चित तौर पर जब भेड़ बकरियों की बात आती है ना, तो किसी भी प्रकार का इस व्यवसाय को बढ़ाने के लिए सब्सिडी का सरकार के पास आज प्रावधान है कि कोई नया आदमी नया भेड़ पालन शुरू करना चाहे तो 50 भेड़ बकरियों को खरीदने के लिए उनको 50 परसेंट सब्सिडी दी जाए या भेड़ पालन स्टार्ट करे। अभी तक इस तरीके की कोई योजना नहीं। हाँ, ये बात ठीक है कि कोई अच्छी ब्रीड के भेड़ बकरी लाने के लिए वूल फेडरेशन के माध्यम से ब्रीड चेंज करने के लिए बीच बीच में मेंढे और बकरे जो है वो आते रहे हैं।
हाँ नहीं, उनके नाम पे तो ऑस्ट्रेलिया के टूर भी कई नेता करते रहे कि उसके लिए, लेकिन जो प्रदेश की स्थिति है, नेताओं ने टूर भी किए, घूमे भी फिरे भी, सब कुछ किया, राजनीति भी की, लेकिन इनका नंबर जो है वो दिन प्रतिदिन कम होता जा रहा है और आपदा के समय में इनका नाम भी कोई नहीं लेता।
बिल्कुल की है। नहीं, बिल्कुल आपने सही कहा। जहाँ तक बात जहाँ तक बात इस व्यवसाय को धीरे धीरे विलुप्त होने की है तो मैंने आपको बताया कि एक समय के अनुसार मूलभूत सुविधा ना मिलना सबसे बड़ा कारण है। दूसरा, भेड़ बकरियों की ऊन को कितना भी सरकार उसकी कीमत बढ़ा दे, इस भेड़ पालक का उससे उत्थान बहुत ज़्यादा नहीं होने वाला है। जो मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ कि आने वाले समय में जो हमारा भेड़ पालन है, अगर इसको विलुप्त होने से बचाना है, मैं एक पॉलिसी डॉक्यूमेंट माननीय मुख्यमंत्री जी के पास भी इसको लेकर के देने वाला हूँ। उसमें हमने फोकस किया है कि जो समस्याएँ भेड़ पालकों को आ रही हैं उनका समाधान कैसे होगा, एक चीज़ ये है उसमें। दूसरा, आज आप जानते हैं कि पूरी दुनिया में सबसे बड़ा भेड़ पालन ऑस्ट्रेलिया में होता है और उनकी ऊन से बनने वाले जो वस्त्र हैं अलग अलग तरह के, वो ऑस्ट्रेलिया में तैयार किए जा रहे हैं। ऑस्ट्रेलियन टेक्निक को देखते हुए अगर बात करें यहाँ पर, तो Himachal Pradesh में इस तरह का कोई भी इस तरीके का ना तो इस व्यवसाय से जुड़ी ऊन और उनका अच्छे तरीके से उसका वो किया जाए, उसके लिए कोई बड़ी इंडस्ट्री नहीं है यहाँ पर, आज तक नहीं है। जो पूर्वजों के समय से लोकल लेवल पर जो चरखा चलता था और जो घरेलू एक खड्डी का काम था, वो आज चल रहा है, धीरे धीरे वो भी विलुप्त हो रहा है। पर मैं ये चाहूँगा कि जो ऑस्ट्रेलियन टेक्निक है, हमने खैर ऑस्ट्रेलिया में जाकर के नहीं देखी, पर उसके बारे में पढ़ा है और यूट्यूब के माध्यम से देखा है। बहुत शानदार टेक्निक है, किस तरह से एक प्लांट लगा हुआ है, उनकी ऊन को अलग किया जा रहा है, उनको कलरिंग किया जा रहा है, एक तरफ से उसके गलीचे बन रहे हैं, एक तरफ से उनकी बहुत अच्छी पट्टियाँ बन रही है महंगी महंगी, उस तरीके रजाइयाँ बन रही हैं। इस तरीके का प्लांट Himachal Pradesh में अगर लग जाए तो भेड़ पालक की जो अर्थव्यवस्था है उसमें बहुत बढ़िया एक लैंडमार्क बदलाव हो सकता है।
Make sure to drop a like and comment, and don't forget to subscribe to the NEWZ RADAR.